अब देखिए प्रॉब्लम सॉल्विंग में जो combination of resistors पे आएगा उसमें सबसे पहला मैंने ये क्वेश्चन लिया हुआ है। सीरीज़ में मैं एक बार याद दिला दूं, सीरीज़ कॉम्बिनेशन के लिए आपने लिखा हुआ है R equals to R one plus R two plus R three, और भी एक है तो इस तरह से। एंड Parallel के लिए रेसिप्रोकल्स को ऐड करते हैं तो one by R equal to one by R one plus one by R two plus one by R three, इस तरह से, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में ये एक प्रॉब्लम है और इसमें पूछा जा रहा है find the equivalent resistance between A and B, find the equivalent resistance between A and B. अब इसमें देख के अगर मैं पूरे सर्किट को एनालाइज करता हूं तो मैं नहीं बता सकता कि ये सीरीज है या कॉम्बिनेशन है, मिक्स्ड कॉम्बिनेशन है। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करना होगा आपको कि भी आपको वैसे पार्ट पे पहुंचना पड़ेगा, वैसे पोर्शन पे पहुंचना पड़ेगा जो एग्जैक्टली या तो सीरीज हो या तो Parallel हो, और वो लार्जेस्ट पार्ट वो ढूंढेंगे हम लोग। तो अब उसका अगर ढूंढना शुरू करो तो यार अगर मैं यहाँ पे आता हूँ, देखना ये, ये पार्ट, ये जो मैंने पिंक लूप के अंदर लिखा हुआ है ये सीरीज में दिख रहा है। क्यों सीरीज में? मैंने बताया था कि सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए करंट इक्वल होता है, तो अगर यहाँ पे I current है तो दूसरे में भी आई ही आएगा, मतलब ये दोनों सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया। तो अगर सीरीज कॉम्बिनेशन है तो मैं क्या लिख सकता भाई, सीरीज कॉम्बिनेशन अगर है तो मैं फॉर्मूला लगा सकता हूँ R one plus R two. तो ये दोनों मिल करके क्या हो गया, मतलब देखना नेक्स्ट स्टेप में ये दोनों मिलकर के कितना आ जाएगा, one plus one two ohm आ गया। तो ये एक से रिप्लेस हो गया, बट दूसरा टू तो वैसा ही है। तो देखिए, देखिएगा दूसरा जो टू है वो तो एज it is है, बाकी मैं फिर से सर्किट अगर पूरा दिखा दूँ, देखना मैं समझाने के लिए इतना टाइम ले रहा हूँ, बट आप एक बार समझ गए तो बहुत जल्दी कर पाएंगे, कुछ है नहीं इसके अंदर। तो नेक्स्ट स्टेप में एक स्टेप कंप्लीट करने के बाद ऐसा कुछ दिख रहा है हमें। अब देखना अपने आप जो पॉइंट लिखा हमने, अब फिर से देखिए, अब सीरीज या कॉम्बिनेशन, ये मैंने क्या किया, इन दो के बदले ये टू लिख दिया क्योंकि ये सीरीज में कनेक्टेड था। अब मैं यहाँ से फिर से एक लूप दिखा रहा हूँ आपको, ये देखना ये एग्जैक्टली Parallel है, देखो दोनों के लिए पोटेंशियल डिफरेंस बिल्कुल इक्वल हो जाएगा, मतलब ये क्या हो गया, Parallel कॉम्बिनेशन। तो नेक्स्ट स्टेप के बाद, मतलब ये कंप्लीट करने के बाद ये दोनों Parallel, तो टू और टू Parallel में मैंने बताया था दो रजिस्टर अगर Parallel में हो तो आप सीधा R one R two upon R one plus R two कर सकते हैं। तो ये कितना होगा, two into two four upon two plus two four, मतलब वन आ जाएगा। मतलब अब इस सर्किट को मैं ऐसा ड्रॉ करूंगा तो ये ऐसा दिख रहा होगा। इन दो के लिए हमने सिर्फ वन ओम लिख दिया और ये वन ओम तो है ही है फिर, ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है।
देखिए ये यहाँ तक पहुँच गए, ये ऐसा, देन ये, ये बी और ये ए। अब ये वन और ये वन, अब मुझे वो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से देखेंगे आप, आपको समझ आ जाएगा कि भाई ये सीरीज कॉम्बिनेशन फिर से क्या हो जाएगा ये नेक्स्ट स्टेप के बाद। अब आप समझते जाएं टू, तो देखो इन दो के बदले because they are connected in series, तो वन प्लस वन टू, फिर एक दूसरा आ गया, मतलब ये, ये लाइन, फिर थर्ड, फिर देखिए this one is A and B. अब फिर आप समझ पा रहे हैं ये भी टू है, देखना ये टू है ना, तो यहाँ से देखेंगे ये सभी, ये जितने थे ये टू वाले थे और ये वन वाले, तो ये टू टू और ये क्या है वन, लिख सकते हैं। तो ये टू और टू, ये वन है, ये टू है, वन टू। अब इन दोनों का फिर से देखोगे कॉम्बिनेशन, पैरेलल कॉम्बिनेशन है, तो अगर ये पैरेलल है तो फिर क्या बन जाएगा, इस तरह से दिखाएंगे। तो पैरेलल में टू और टू का हमने अभी कैलकुलेट किया, वन आ गया, तो ये हो गया ये वाला वन, देन ये टू, ये वाला वन और ये टू, लिख सकते, ये ए है और ये पॉइंट क्या है बी, लिख सकते। यहाँ तक समझ आया? फिर से देखो, अब ये देखोगे ये सीरीज है, लिख सकते ये सीरीज। अब यहाँ से देखेंगे तो हम लोग यहाँ तक समझ आया, यहाँ तक कैसे पहुँच गए ये देख लिया। अब देखो नेक्स्ट स्टेप, फिर से देखिए सीरीज, मतलब ये आपको कैसा दिखेगा, टू ओम टू ओम, लिख सकते हैं ना। ये देखो ये वन प्लस वन सीरीज था तो टू हो गया, और इसके साथ टू, तो ये पैरेलल जैसा कुछ दिख रहा होगा, और ये वाला वन यहाँ पे आ गया। ये देखिए, देख के मुश्किल लग रहा था बट कुछ है नहीं इस क्वेश्चन में। टू ओम, नेक्स्ट कर लेंगे आप, टू टू फिर से पैरेलल है तो कितना आएगा, अब आखिरी मुकाम यहाँ इसका मिल गया, ए बी, इन दोनों के लिए वन आ गया, ये भी वन है, ये टू है। अब बताने की ज़रूरत होनी नहीं चाहिए आपको, ये वन और वन ऐड होकर के टू, और टू टू दो पैरेलल में है, दो पैरेलल में होने का मतलब वन। तो फाइनल आंसर जो आया हमारा equivalent resistance between A and B, it is one ohm. तो समझ आया किस तरह से सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो देखते रहिए, आप समझते रहिए, शेयर लाइक जो भी कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा ताकि आपको वो रेगुलर वो इंटरवल पे जो जो वीडियोस अपलोड होते हैं उसकी उसकी इन्फॉर्मेशन मिलते रहे आपको, ठीक है।